एक सक्सेसफुल कंपनी सिर्फ कस्टमर की वजह से ही चलती है, चाहे आप डीमार्ट ले लो, रिलायंस ले लो, अडानी ग्रुप ले लो। अगर किसी ब्रांड के पास, धंधे के पास कस्टमर नहीं है तो वो स्केल अप नहीं कर सकते, प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते, बड़े नहीं बन सकते। नमस्कार दोस्तों, Sonisvision में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा MARKETING के बारे में कि आज के टाइम में MARKETING रियल वर्ल्ड में चल कैसे रही है, कैसे जो सक्सेसफुल बिजनेस है खुद की MARKETING करते हैं, फनल्स क्रिएट करते हैं एंड रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो आज के इस चैप्टर में मैं आपसे बात करूंगा MARKETING के बारे में। देखो, कस्टमर जो होता है ना, वो बिजनेस का किंग होता है। आपके पास कस्टमर, आप धंधे को बड़ा कर सकते हो, स्केल कर सकते हो। और कस्टमर लाने के लिए सबसे पहली चीज होती है MARKETING। इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करूंगा MARKETING के funnels, tactics, SOP, process, KPI क्या रहे, हर चीज डिटेल में आपको बताऊंगा। ये वीडियो आपने देख ली ना, आज का जो टाइम चल रहा है 2024 का, उसमें कैसे MARKETING हो रही है और आने वाले टाइम में कैसी होगी, सब आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए, दो तरीके से MARKETING होती है, एक होती है ऑनलाइन, एक होती है ऑफलाइन। आज के टाइम में ऑनलाइन MARKETING क्यों बढ़ रही है? हमारा फोकस, अटेंशन इस समय मोबाइल फोन के ऊपर चला गया, लैपटॉप के ऊपर चला गया, टीवी से हम लोग हट चुके हैं। अब सोर्सेज ऑफ MARKETING क्या आज के टाइम में, पहली चीज़ है वेबसाइट, दूसरा है गूगल माई बिजनेस। अब वेबसाइट मेरे को कब चाहिए? अगर आपको आज के टाइम में एसईओ आता है, digital marketing आती है, तो ही वेबसाइट के एसईओ में पैसा लगाना, नहीं तो मत लगाना। digital marketing एजेंसी आएंगी, मार्केट में लोग हजारों बैठे हुए हैं जो कहते हैं 10 से 15 हज़ार महीना लेंगे, 6 महीने में आप रिजल्ट मिलेगा, कुछ मिलने वाला नहीं है, आपको आउटपुट आएगा नहीं, आपके पैसे पूरा डूब जाएंगे। अगर अच्छी एजेंसी अच्छा बनता है तो डेफिनेटली वो अच्छा एसईओ करके आपके लिए ट्रैफिक लेकर आ जाएगा। बट 99% फ्रॉड है ऑनलाइन MARKETING में, वेबसाइट बनाने वाला, एसईओ करने वाले, कीवर्ड रैंकिंग का उनको कोई नॉलेज नहीं है, खाली आपसे 15 20 25 हज़ार महीना लेना है। उनके चक्करों में मत पड़ना। खुद यूट्यूब पे जाओ, प्लेलिस्ट है, एसईओ सीख लो वेबसाइट का, वो ज़्यादा बेटर है। दूसरा ऑप्शन होता है गूगल माई बिजनेस, ये इजी पड़ता है। अब क्या है, मैं ऐसी चीज़ कर रहा हूँ जो लोकली हो सकती है, जैसे मैं कार वॉशिंग का काम, रिपेयरिंग का काम, या जूते रिपेयरिंग का काम, या जूते बेचने का काम करता हूँ, कुछ ऐसा काम जो लोकली हो सकता है, फिजिकली हो सकता है मेरे एरिया में। अब वहाँ पे गूगल माई बिजनेस क्यों काम का है, लोग गूगल पे फटाफट सर्च करते हैं car washing, car repairing, bike repairing, ऐसी चीज़ें जो लोगों को अभी इंस्टेंट चाहिए होती है। तो गूगल माई बिजनेस पे खाली आपको रिव्यूज़ करवाने और खुद को रैंक करवाना है। मैंने भी अपने दोनों कंपनीज के गूगल माई बिजनेस को बहुत अच्छे से मेंटेन करा, मैनेज करा, और आज हमें वहाँ से पर मंथ 100 प्लस क्वालिफाइड लीड्स फ्री में जनरेट होती है। उसके बाद है social media, Instagram, LinkedIn, YouTube. अब देखो, सोशल मीडिया ना बहुत सब्जेक्टिव है। अगर मेरा ऑडियंस बहुत यंग है तो मुझे इंस्टाग्राम पे जाना है, हाईली एजुकेटेड है, प्रोफेशनल प्रोडक्ट है मेरा, बी टू बी के काम का है, तो मुझे लिंक्डइन पे जाना है। मास ऑडियंस है, हाई टिकट क्लाइंट है, तो मुझे यूट्यूब पे जाना है। अलग-अलग प्लेटफॉर्म बने हुए हैं। मुझे मेरे धंधे के हिसाब से, बिजनेस के हिसाब से, कस्टमर के हिसाब से, उसकी पॉकेट के हिसाब से सोशल मीडिया को डिसाइड करना है। फिर आता है विजिटिंग कार्ड, ब्राउशर्स, थैलियाँ छपवाना। अब आप एक चीज़ समझिए, विजिटिंग कार्ड हो गया, आपके ब्राउशर्स हो गए, क्यों जरूरी है? आज के टाइम में हम भी, हमारी टीम में कोई भी ज्वाइन करता है उनके सबसे पहले विजिटिंग कार्ड तैयार करवाते हैं, उसको प्रिंट करवाते हैं। मैं खुद इवन पाँच साल से विजिटिंग कार्ड्स को यूज़ कर रहा हूँ। अब विजिटिंग कार्ड्स में क्या आप किसी को दोगे ना, अल्टीमेटली क्या होगा, या तो वो जेब में रख लेगा या आपको वापस कर देगा, वापस कर देगा कोई दिक्कत नहीं है, किसी और को दे दूंगा। बट क्या होता है, देखिए आप किसी को विजिटिंग कार्ड दे रहे हो, उसमें आपका नंबर जा रहा है, फर्म का नाम जा रहा है, ब्रांड का नाम जा रहा है, उससे आपकी थोड़ी बहुत रीच बिल्डअप होना चालू होती है। किसी को आपने अपनी फर्म का ब्राउशर, बिजनेस का ब्राउशर दिया तो उसके ऑफिस के टेबल पे पड़ा रह गया, वो अपने साथ कैरी ऑन कर रहा है, या उसको एक नोटबुक दे दी जहां पे आपने अपनी फर्म की ब्रांडिंग कर दी, उससे क्या पचास पन्ने नोटबुक के अंदर है, पचास हज़ार की कॉस्टिंग में आज के टाइम में हज़ार से दो हज़ार नोटबुक तैयार हो जाती है, फिफ्टी पेजेस वाली, इस चीज़ का ध्यान रखना। आप फिफ्टी पेजेस वाली आप दे रहे हो उसको, दो पेज आपने अपनी ब्रांडिंग कर दी, बाकी के फोर्टी एट पेजेस में वो यूज़ कर रहा है, तो जगह जगह लेके घूम रहा है, तो आपकी फर्म की ब्रांडिंग MARKETING हो रही है, इस चीज़ का ध्यान रखना। बट देखिए ये खाली है ना, ब्रांड को पहुंचाने के रास्ते होते हैं कि भाई ब्रांड ने मेरा पहुंच गया, बट लोग आपसे तब माल खरीदेंगे जब वो आप पे ट्रस्ट करेंगे। You don't get paid for the time you spend, you get paid for the value you create. मतलब आप जितना वैल्यू क्रिएट करोगे ना MARKETING के थ्रू लोगों की लाइफ में, वो उतना आपसे जल्दी खरीदेंगे, आपको पैसा देंगे। इसलिए अपने MARKETING के अंदर वैल्यू क्रिएट करना चालू करो, कुछ यूनिकनेस लाओ। जैसे नाइसिल ने करा, उसने क्या करा, एक बस स्टैंड के ऊपर एक कूलर लगा दिया, एसी लगा दिया और नाइसिल की बड़ी सी बॉटल लगा दी, वहां से ठंडी ठंडी हवा आ रही थी, तो लोगों ने देखना चालू करा, लोगों ने वीडियो बनाई, वो वायरल हो गया। कोका कोला भी बहुत वायरल MARKETING करता है और बहुत क्रिएटिव एड्स बनाता है। जोमैटो है, अब जोमैटो ने एक नोटिफिकेशन भेज के MARKETING करता है, उसने बहुत क्रिएटिव नोटिफिकेशन भेजा था, वायरल हो गया। Your friend ordered for you, किसी को लगा मेरे दोस्त ने मेरे लिए ऑर्डर करा, जैसी ऐप पे क्लिक करा वहां लिखाया था लोल जस्ट किडिंग, तो वो वायरल हो गया था जोमैटो का। ये आप भी ये कर सकते हो कि क्रिएटिव स्लोगन्स, टाइटल्स, नोटिफिकेशंस ऐसा कुछ क्रिएट करो आई कैचिंग, जहां से सामने वाला बंदा देखे फटाफट वो क्लिक मार दे। नाइसिल का मैंने आपको बताया, जोमैटो का मैंने आपको बताया। अब आज के टाइम में लोग क्या करते हैं, सोशल मीडिया या फिर जैसे टेक्निक्स होती है ना उसको ढंग से यूज नहीं करते। जैसे मैं आपको बताऊं, आज के टाइम पे आप अमेजॉन पे जाओगे, ई कॉमर्स कर रहे हो, तो वो पैंतीस परसेंट पच्चीस परसेंट अपना कट रखता है। खुद की वेबसाइट खोलोगे कस्टमर ऑर्डर नहीं करता, क्यों? उसको ऑनलाइन इशूज रखते हैं, फ्रॉड के इशूज लगते हैं, उनको कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए होता है। तो आज के टाइम में लोग पता क्या कर रहे हैं, जो लोग खुद की वेबसाइट बना रहे हैं ना, वो साथ साथ व्हाट्सएप ऑटोमेशन टूल दे रहे हैं। व्हाट्सएप ई कॉमर्स की दुनिया का अस्सी परसेंट से ज़्यादा रेवेन्यू आज के टाइम में ड्राइव कर रहा है। तो अगर आपका ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है तो वहां पे व्हाट्सएप ऑटोमेशन इंटीग्रेट कर दो, आपकी सेल अपने आप अस्सी परसेंट बढ़ जाएगी। व्हाट्सएप देखते ही ह्यूमन का ट्रस्ट बढ़ जाता है। और देखो व्हाट्सएप कोई आपसे कमीशन भी कट नहीं करता है, सारा पैसा डायरेक्टली आपके पास आएगा। रेजर पे का वहाँ पे लिंक क्रिएट कर लेना और पेमेंट सारा हंड्रेड परसेंट आपका, और आपकी सेल अस्सी परसेंट से बढ़ गई। और आप क्या कर सकते हो, अपनी ब्रांड को देश भर में फैलाने के लिए स्मार्ट एडवर्टाइजमेंट MARKETING मूव कर सकते हो। जैसे ऋतिक रोशन की मूवी आई थी कोई मिल गया, वहाँ बॉर्नविटा ने अपना बहुत अच्छा प्लेसमेंट करा, वायरल हो गया देश भर में।
फिर डोमिनोज ने अपना ऐड करा था, फिर हेरा फेरी में वहां पे डब्बा लेके भाग रहा था उसका एक्टर, तो उससे क्या हुआ, डोमिनोज की सेल पैंतीस परसेंट से बढ़ गई। फिर एक मूवी आई थी छुप छुप के, वहां पे टाइड वालों ने अपना ऐड करा। फिर एक मूवी आई थी वीरे दी वेडिंग, वहां पे बीकाजी भुजिया वालों ने अपना ऐड करा, तो वहां से वो पूरा वायरल हो गया। अगर आपको आज के टाइम में वायरल होना है ना, तो आपको बहुत अच्छे से एडवर्टाइजमेंट करना, marketing करना, प्लेसमेंट करना आना चाहिए। एक चीज आप समझिए, अगर आप लोग ग्रोथ करना चाहते हो तो कंटिन्यूसली मार्केट में इनोवेशन करना, marketing को समझना और प्रैक्टिकल वर्ल्ड से इंटीग्रेट करना बहुत जरूरी है। जैसे मैं क्या करता हूँ मेरी कंपनी के अंदर कि मुझे यार ग्रोथ करनी है, marketing करनी है, तो मैं हर महीने दस digital marketing एजेंसीज के फाउंडर से मिलता हूँ, उनसे बात करता हूँ, उनसे marketing के लिए डिस्कस करता हूँ। हो सकता है सौ से बात करूंगा, एक का मुझे आइडिया अच्छा लगे, एक को मैं कॉन्ट्रैक्ट दूँ, उनके साथ वर्क को प्रोसेस कर दूँ। बाकी निन्यानवे से मैं इसलिए बात करता हूँ जिससे मुझे आइडिया लगे वो कर क्या रहे हैं, क्या मार्केट में नया चल रहा है, क्या मैं गलत कर रहा हूँ। अब आप देखिए, अगर आपको धंधे को बड़ा करना है ना, स्केल करना है, सोलोप्रेन्योर से एक बड़ा एंटरप्रेन्योर बनना है, धीरूभाई अंबानी, टाटा, रिलायंस, ओयो, जोमैटो, बड़ी ब्रांड बनना है, तो ये लोग क्या करते हैं, जितने भी बड़ी कंपनीज होती हैं, सर्विस बेस्ड कंपनीज जिनके टर्नओवर एक करोड़, दस करोड़, सौ करोड़ होते हैं, ये अपने लीड जनरेशन प्रोसेस को ऑटोमेट करते हैं। उसके लिए केपीआई केआरएस बनते हैं। जैसे मैं एग्जांपल देके समझाता हूँ, वो अगर एक कंपनी है, एक startup है जो स्केल अप कर रहा है पचास लाख से एक करोड़, दस करोड़, सौ करोड़, कई सारे हमारे क्लाइंट्स भी जिन्होंने स्केल अप करा, उसमें पहले केपीआईज बनती है कि एक केपीआई आपकी वेबसाइट होगी जहां से आपको लीड आती है, दूसरा आपका इंस्टाग्राम हो गया, तीसरा एक व्हाट्सएप ले लेते हैं। अब क्या होता है, इन तीनों सोर्सेज पे वो एक लीडर बिठाते हैं। अगर मुझे वेबसाइट से फिफ्टी लीड आ रही थी पर मंथ, मेरे वेबसाइट का ट्रैफिक फाइव थाउजेंड था, और अगर मेरे फिफ्टी ब्लॉग्स पर मंथ जा रहे हैं, इतना मेरा एसईओ हो रहा है, इतनी मेरी marketing हो रही है, इंस्टाग्राम पे थर्टी रील्स आ रही है, व्हाट्सएप पे हम ऐसे marketing कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमें एक हेड बिठाना होता है जो कंटिन्यूसली नंबर्स को मल्टीप्लाई करेगा। जैसे फिफ्टी ब्लॉग्स आ रहे थे वो उसको टू हंड्रेड तक लेके जाएगा, थर्टी रील्स आ रही थी वो उसको सिक्सटी तक लेके जाएगा। एंगेजमेंट लिंक्डइन के ऊपर या इंस्टाग्राम के ऊपर फाइव परसेंट थी वो उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट, ट्वेंटी परसेंट लेके जाएगा। ऐसे वो नंबर्स के ऊपर फोकस करता है जिससे आपके लीड्स के नंबर कंटिन्यूसली बढ़ते जाएं। अब एक चीज़ समझना, बड़ी कंपनी चलाओगे, पंद्रह बीस सेल्स वाले रखोगे तो सेल्स वालों को लीड्स तो चाहिए होती है, दो तीन लीड से तो काम होगा नहीं, कम से कम एक दिन की आपको सौ लीड चाहिए। अगर आपके पास कंपनी के अंदर दस सेल्स वाले हैं तो, तो उसके लिए आपको लीडरशिप बिठानी पड़ती है इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कि जो ध्यान रखते हैं। फिर उसके बाद होता है सीआरएम इंटीग्रेशन कि भैया लीड तो आ गया, मतलब पानी तो आ गया, बाल्टी होनी चाहिए पानी को स्टोर करने के लिए। फिर काम आता है आपके सेल्स वालों का, सेल्स हेड का। अब सेल्स वाले कंटिन्यूसली देखते हैं कि भाई जो लीड आ रही है उसको मोनेटाइज कैसे करना है, कन्वर्ट कैसे करना है, रेवेन्यू कंपनी में कैसे लेकर आना है। और देखिए फिर प्रोडक्ट हेड होता है, अब बाकी हेड्स भी होते हैं जो अपना कंटिन्यूसली फीडबैक देते हैं। अगर आपको एक बड़ी कंपनी बनानी है, स्केलेबल कंपनी बनानी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, महीने में दो से तीन बार प्रोडक्ट हेड या सर्विस हेड, उसके साथ आपका ऑपरेशन वाला बंदा, उसके साथ आपका सेल्स एंड marketing वाला बंदा, इसकी आपस में मीटिंग कराना रेवेन्यू को बढ़ाने को लेकर। कई बार क्या होता है, marketing वाले बोलते हैं हम लीड्स अच्छी ला रहे हैं बट सेल वाले क्लोज नहीं कर पा रहे। सेल्स वाले कहते हैं भाई हम तो पूरा एफर्ट्स मार रहे हैं, लीड्स अच्छी नहीं है, प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, इसलिए माल बिक नहीं रहा है।
आपस में कोऑर्डिनेशन से क्या होता है, जहां रियल प्रॉब्लम है ना उसको आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। लीड्स में दिक्कत है, प्रोडक्ट सर्विस में दिक्कत है या सेल्स में दिक्कत है, तो वहां से आपको आइडिया लगेगा। और देखिए बिजनेस में आपको है ना लीड्स की लीकेज रोकना भी जरूरी है marketing के साथ साथ। अगर आपको लग रहा है मुझे स्केल करना है, बड़ा धंधा बनाना है, मैं हज़ार लीड जनरेट कर लूँ, इतना ऐसा नहीं, हज़ार लीड जनरेट कर रहे हो बट उसका ट्रैकिंग सिस्टम बहुत ज़रूरी होता है, सीआरएम के थ्रू, एक्सेल शीट्स के थ्रू, टीम के थ्रू, ताकि आप ट्रैक कर पाओ कौन सी लीड काम की थी, कौन सी लीड खराब थी, क्या कन्वर्जन है। आपने marketing में दस लाख रुपए लगा दिए और आपका बीस लाख का रेवेन्यू हो रहा है, और वहीं पहले एक लाख के marketing एक्सपेंस में दस लाख का रेवेन्यू हो रहा था, तो अल्टीमेटली आप लॉस में हो। अब आपका रेवेन्यू एक करोड़ का होना चाहिए जब आप marketing में दस लाख लगा रहे हो, मतलब पहले एक लाख marketing में था, दस लाख का रेवेन्यू था, ठीक है। अब दस लाख आपने marketing का कर दिया बट रेवेन्यू बीस लाख ही हुआ, मतलब रेवेन्यू उतना नहीं बढ़ा जितना marketing का एक्सपेंस बढ़ गया। तो ये सब भी कैलकुलेट करना आपको आना चाहिए और आपको राइट प्लेसमेंट आना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया ऑडी, अब ऑडी देखो, ऑडी एक लग्जरी कार है, ये लोग है ना कभी भी इंस्टाग्राम पे टीवी पे अपना ऐड नहीं करेंगे, ये वो ढंग से अपना प्लेसमेंट करते हैं। बड़े जो टाइम्स ऑफ इंडिया होता है ना, उनके न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज ऐड देते हैं। अब जैसे नाइकी है, वो एस्पिरेशंस के लिए है, तो नाइकी क्या करेगा, वो स्पोर्ट्समैन को हायर करेगा, टीवी पे अपना ऐड करेगा, वो गूगल के थ्रू अपना ऐड करेगा, डायरेक्ट टारगेट करेगा यंगस्टर्स को। तो नाइकी लिंक्डइन के ऊपर नहीं जाएगा, उनको पता है मैं कहाँ अच्छे से जाना, कैसे जाना। अब जैसे प्राइवेट जेट है, अब मुझे प्राइवेट जेट जिसको बेचना है वो टीवी पे ऐड नहीं करेगा, न्यूज़पेपर में भी नहीं करेगा। उनका प्लेसमेंट बहुत अलग तरीके से होता है, जहां अमीर लोगों के फंक्शंस होते हैं, पार्टीज होते हैं, नेटवर्किंग्स होती है, वहां पे जाके वो करते हैं। अब रोल्स रॉयस भी न्यूज़पेपर पे नहीं करता, वो पता है कहाँ करता है, प्राइवेट जेट के साइड में वो रोल्स रॉयस को खड़ा कर देते हैं। जब कोई प्राइवेट जेट लेने आएगा, देखना आएगा, तो वो रोल्स रॉयस का सैंपल देख सकता है, वहाँ पे उसको ड्राइव करके देख सकता है। तो ऐसे बड़ी कंपनीज अपना एडवर्टाइजमेंट करते हैं। अब जैसे मैं आपको बात करूँ, आज के टाइम में क्या हो चुका है, डिजिटल हो चुकी हैं चीज़ें। जैसे पहले न्यूज़पेपर था, न्यूज़पेपर आप ऐड लगाओ बट आपको पता नहीं न्यूज़पेपर पर कौन देख रहा है, क्या देख रहा है, ट्रैकिंग नहीं थी। तो गूगल ने इजीली न्यूज़पेपर को ख़त्म कर दिया और गूगल के लिए पीछे पीछे आ गया फेसबुक, इंस्टाग्राम, अब व्हाट्सएप marketing आ चुकी है और बहुत तरह तरह की marketing आ रही है कंटिन्यूसली। जो मार्केट के बड़े प्लेयर्स हैं वो सोच रहे हैं नए नए टूल्स लाने का, जहाँ लोगों का टेंशन जा रहा है। अब देखिए उसके बाद कैसे marketing चेंज हो रही है। आज के टाइम में डेटा ड्रिवन marketing हो गया। अब ये क्या है, जोमेटो कोई रेस्टोरेंट ओन नहीं करता है बट उसके पास डेटा है, खुद का रेस्टोरेंट चालू करना उसको पता है कहाँ क्या बिकेगा और कैसे बिकेगा। ओयो डेटा है इसके पास, ओला इसके पास डेटा है, खुद की कोई फिजिकल कार नहीं है। तो डेटा का आज के टाइम में बहुत बड़ा खेल है। अगर आपके पास डेटा है, आप उसका एनालिसिस कर सकते हो, तो आप बड़ा पैसा बना सकते हो। क्यों? डेटा से आपको आइडिया लगेगा कब कहाँ क्या बेचना है, किसको क्या दिखाना है, उससे आपके marketing एक्सपेंस कम हो जाएंगे, रेवेन्यूज ऊपर चले जाएंगे। जैसे मैं आपको बात करूँ और भारत पे किया, भारत पे का क्या था, भारत पे का सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक था ना, उन्होंने सलमान खान को साढ़े तीन करोड़ में हायर करा था। उससे क्या हुआ, नॉर्थ में भी लोगों ने देखा नहीं, वैसे देखो वो ऐड इतना चला नहीं था।
जब टीम MARKETING टीम अश्विनी ग्रोवर के पास गई तो उसको मालूम पड़ा कि भैया साउथ के लिए मुझे अलग एक्टर चाहिए, भोजपुरी के लिए अलग चाहिए, उसका हो गया दिमाग खराब। उसने अपनी MARKETING टीम को बिठाया कि बोला भैया ऐसे तो मेरा बहुत पैसा लग रहा है, मुझे एक सोल्यूशन, सिंगल सोल्यूशन दो। तो उन्होंने कहा काम करो, क्रिकेटर्स को हायर कर लो, ये लोग जम्मू से लेकर साउथ तक सब क्रिकेटर्स को देखते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है। फिर अश्विनी ग्रोवर ने पूरे क्रिकेट टीम को 7 करोड़ में हायर कर लिया, जिससे उसको अलग-अलग एक्टर्स को हायर नहीं करना पड़ा। तो ये भी एक MARKETING में एक्सपेंस बचाने का, पैसा बचाने का तरीका होता है, क्योंकि आपको कंटिन्यूसली सोचना होता है कौन आपका प्रोडक्ट देख रहा है, कैसे जो आप ऐड कर रहे हो कंज्यूमर उसको लेगा, क्या वो वैल्यू उससे ड्राइव करेगा। और आज के टाइम में देखो, अगर आपको ग्रो करना है, पैसा बनाना है MARKETING में, प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ, ऑनलाइन बेच रहे हो, ऑनलाइन जाना चाहते हो, तो कंटेंट MARKETING किंग है। अगर आपको कंटेंट MARKETING करना आती है, कंटेंट MARKETING पे खेलना आता है, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, फेसबुक, तो आप बहुत कम MARKETING एक्सपेंस में अच्छा पैसा बना सकती हो, क्योंकि कंटेंट MARKETING का रेवेन्यू ड्रिवन जो आरओआई होता है वो बहुत अच्छा होता है as compare to Google ads और any other paid advertisement. Content marketing में खर्चा बहुत कम होता है, वायरलिटी ज़्यादा होती है, रेवेन्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं और आप इजीली मोनेटाइजेशन कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ MARKETING के इस चैप्टर से काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिला होगा, कैसे 2024 में MARKETING हो रही है, ब्रांड स्टार्टअप कैसे MARKETING कर रहे हैं। अगर आपके कोई भी डाउट क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है। वीडियो पसंद आई तो डेफिनेटली लाइक करना। नेक्स्ट चैप्टर जल्दी हम इस चैनल के ऊपर लेकर आएंगे। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहने के लिए, वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, उसके लिए धन्यवाद।